अलो फ्रेंड्स इस वीडियो में आपका स्वागत है फ्रेंड्स आज इस वीडियो में हम ग्लास 8 NCRT बुक के चैप्टर Exponents and Powers के questions 4 raised to the power x plus 4 raised to the power x plus 4 raised to the power x is equal to 192 into 2 raised to the power x plus 1 में x का value असान से असान तरीके से निकालना सिखेंगे ताकि आप इसी प्रकार के प्रस्णों को असानी से सवब कर सकें ऐसे प्रस्ण फ्रेंड्स समानता उन प्यार में पुछे जाते हैं बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं यह करना चाहता हूँ कि अगर यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एवां शेयर अवस्ट कर दीजिए इससे मुझे काफी मोटिवेशन मिलेगा यदि आप लोग मेरे वीडियो से कुछ सिखते हैं और आगे भी सिखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब एवां बिल आइकन पर क्लिक जरूर कर दें ताकि आप लोगों को नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सके चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं यहां पर फ्रेंड्स हमारा जो यह सवाल है कि इस जो सवाल है 4 raised to the power x plus 4 raised to the power x plus 4 raised to the power x is equal to 192 into 2 raised to the power x plus 1 का यह जो है इसमें x का भाहिलू निकालनी है ठीक है चलिए इसको स्वाल करते हैं सबसे पहले हम लोग इस सवाल को आप लिख लें कि यहां पर हम लोग 4 raised to the power x plus 4 raised to the power x plus 4 raised to the power x is equal to 192 192 into 2 raised to the power x plus 1 ठीक है अब हम लोग क्या करते हैं आगे जो step होगा वो यहां पर जो है हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं 4 raised to the power x into bracket के अंदर आपका हो जागा 1 plus 1 bracket close is equal to 192 into 2 raised to the power x plus 1 ठीक है अब यहां पर क्या करेंगे इसको अपर उतारें और into इसको जब एड करेंगे तो यह आपको एस थिरी हो जागा और यहां हो जागा 192 into 2 raised to the power x plus 1 अब अगला step क्या होगा कि इसमें इस थिरी को इस थिरी से 192 को कार दें यह कटेगा तींच का ठारा तींचो के बारा यानि 64 बार में कट जागा यह हमारा हो जागा आगे इसको आप लिखें हो जागा 64 into 2 raised to the power x plus 1 ठीक है अब यहां पर a के law of exponent कहता है कि यह जो हमारा आप देख रहे हैं a raised to the power m पर एक पावर और है तो यह हो जाता है a raised to power m into n इसी law का हम यहां पर यूज़ करेंगे यहां पर हम लो लिख सकते हैं इस रूप में आप लिख दें और यह हमारा जब इसको अफ्ट्राइज करेंगे इसको तो आपको मिलेगा 2 raised to the power 6 और यहां into हो जागा यह आप जयों को तेवा आप लिखते हैं ठीक है अब इसके बाद अगला स्टेप हमारा होगा नेक्स्ट स्टेप यहां पर आप देख रहे हैं यह चीज़ को देखें तो यहां पर एक और लॉग अफ्ट्राइज करता है कि a raised to the power m into a raised to the power n is equal to होता है a raised to the power m plus n हम लोग अब इसी लॉग का यूज करेंगे यहां यहां आप जयों को लिख देखें आप इसको अब यहां हो जागा 2 raised to the power 6 यह दोनों power को आप एट कर दें तो इतना मिलेगा ठीक है अब next step हमारा यह होगा इसको आप जयों को देखें लिख देखें आप अब यहां पर होगा इस वन को आज 6 दोनों को जोड देखें तो हो जागा आपका इतना हो जागा मिलेगा अब यहां पर एक law है कि दोनों side का अगर यह power का अगर base same होता है तो इसके exponent यह जो है equal होंगे तो यहां पर हम लिख सकते हैं 2x is equal to 7 plus x ठीक है अब यहां पर हम लोग क्या करेंगे next step में कि इस x को आप left side ले जाएंगे तो आपको हो जागा 2x minus x हो जागा और यह तो 7 रहेगा ही अब therefore इसको आप subtract करेंगे दोनों को तो यह x हो जागा is equal to 7 हो गया यह हमारा answer हो गया thanks for watching the video